पादर की डेथ हो जाने के पाथ मदर बच्चों को अपने पैरेंट्स की हाव पर लीकर जाती है कुछ रीजन्स की वज़े से बच्चों को घर में छुपकर रहना पड़ता है यहाँ से एक बहुत ही अजीब तरीके से स्टोरी अनफोल्ड होती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको फ्लावर सिंदैटी यह 2014 की एक हॉलिवड मुवी एक्स्प्लेन करने वाल हूँ अगर आपको व्यूड़ अच लगता है तो प्लीजे से लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिन अगसिदरी के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारी कैरेक्टर कैथरिन ही हमसे बात कर रही थी वो कहती है कि लाइफ में कब क्या टरन आ जाए इसके बारे में आप बता नहीं सकते है पहले तो हमारी लाइब बहुत ही perfect थी पर उसके बाद बहुत ही dangerous से turn आए अब यह सब क्या था यह हमें flashback में पता चलेगा हम Catherine की family देखते हैं जिसमें उसके छोटे से twin brother और sisters थे और एक बड़ा brother था जिसका नाम था Christopher Mother का नाम था Corin और father का भी नाम Christopher ही था आज जो घर पर आये तो उन्हें देखका सब लोग बहुत ही excited थे father ने भी सब के लिए gift लाया था mother के लिए उन्होंने एक बहुत ही expansion निकलेश लाया है इसके बाद वो बच्चों के साथ garden में खेल रहे थे Catherine अपने father से बात करती है कहती कि आप इतना जादा दूर मत जाया करी है वोने मिस करती है घर में सब लोग बीजी होते है और उस पर कोई भी धार नहीं दे पाता वो और कुछ बता पाती इसे पहले कोरिन अच्छी दरीगे से तयार होकर बाहर आ की वो excited थी क्योंकि father को promotion मिल गया अब वो और भी जादा बीजी हो जाएंगे इस बात से gathering को बहुत बुरा लगा वो upset होकर अपने room में चली गई फादर उसे मनाने के लिए उसके पास आए एक बहुत ही expensive necklace उसे gift करते है फादर ने गाक में जो भी कर रहो इस सब कुछ हमारी family के लिए है नेक्सिर में हम देखते हैं कि इनकी घर पर बड़े party थी फादर ज़रा लेट हो गय है दोर पर नौक आई पर ये police की थी फादर का accident हो चुका था और उनकी date हो जाती है सब लोग को बहुत शौक लगा ट्विंस को तो अपने फादर की बहुत ज़ादे याद आती थी कोरिन बहुत ज़ादे डिस्टब होने लगी उसके पास पैसे भी नहीं थे कैथरीन ने पूछा क्या हम ठीक रहेंगे कोरिन गहती है मेरे पास कोई भी skill नहीं है मैं सुन्दर थी इसी वज़े से मेरी तुम्हारे फादर के साथ शादी हुई थी और वो कुछ ना कुछ करने का तो ट्राय कर ही रही है पैसे ना दे पाने की वज़े से कैथरीन का पहले क्लास भी छुट जाता है कोरिन ने बहुत सारे लेटर्स लिक कर इनने पोस्ट कर दिया थोड़े दिनों बात कोरिन को लेटरस का रिपलाय आता है उसने फिर अपने सब बच्चे को कहा कि अब हम जाकर मेरे पैरेंट्स के यहां रहने वाले बच्चे शौक टोक है क्योंकि उन्हें कोरिन के पैरेंट्स के बारे में पता ही नहीं था कोरिन ने का मैंने मेरे पैरेंट्स के मर्जी के खिलाब शादी की थी तो इसी वज़े से वो हम पर बहुत गुस्सा थे अब वो फिर से उनके पास जाकर माफी माग लेगी सबको मना लेगी बच्चे ज़रा कन्फियूस थे क्योंकि यहां की पूरी लाइफ छोड़कर उन्हें वहाँ पर जाना पड़ेगा और कोरिन ने प्रामिस किया कि मेरे पैरेंट्स बहुत ही जादा रीच है यहां पर इनकी जो भी सब चीज़े थी इससे जादा वो उन्हें पाई कर कर देगी क्योंकि वैसे भी यह लोन पे नहीं कर पाई तो इस वज़े से बैंक सारी चीज़े इनकी ले लेगी इसके बाद एक कोरिन की सीटी में पहुँचे वहाँ पर उन्हें लेने के लिए कोई भी आया नहीं था वैसे रात में बहुत टाइम तब वॉक करते करते वो कोरिन के घर पर आ गए कोरिन की मदर दर्वाजा खोलती है इसका नाम था ओलिविया ओलिविया ने कहा कि देखो बिल्ली अपने साथ क्या लेकर आई वो कोरिन को हमेशा बिल्ली बुलाया करती थी बच्पन से ओलिविया ने कोरिन को हेटी किया है क्योंग कोरिन अपने फादर से close थी ओलिवया ने बच्चों को एक उपर का कमरा दिया जहाँ अबर कोरिन की फादर उन्हें देख ना पाया बच्चे घर में है ये एक secret था कोरिन अपने फादर को कुछ भी बताना नहीं चाहती थी अगर फादर ने पहले उसे माफ कर दिया इसके बाद उन्हें पता सकती है कोरिन ने समझा दिया कि मेरे फादर बहुत ही old है वो कभी में मर सकते है एक बार उन्हें अगर मुझे फिर से accept कर लिया फिर हम million बन जाएगे हमें इस तरीके से रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कोरिन ने कहा कि में दिन बर यहाँ पर नहीं रह सकती वो बीच बीच में उन्हें मिलने के लिए आती रहेगी अगली सुबा ऑलिविया बच्चों के लिए खाना लेकर आए इसने कहा कि दिन बर तुम्हें खाना है मैं फिर से तुमसे मिलने के लिए नहीं आऊंगी या इस रूम में थोड़ा भी आवाज नहीं होना चाहिए अगर ट्विन्स को खेलना है तो उपर एटिक है वहाँ पर वो खेल सकते है बातरूम यूज करते वक कभी भी लड़का और लड़की एक साथ नहीं जाएंगे अलिविया ने कहा कि अगर तुम्हारे ग्रैंट फादर को पता चला तुम लोग यहाँ पर रह रहे हो तो बहुत ही बुरा होगा बच्चे फिर उपर एटिक देखने के लिए के ट्वियन्स कोई जगा खेलने के लिए अच्छे ही नहीं लगती है पर इनके पास कोई पी आप्शन नहीं था इसे ज़रा इंटरस्टिंग बनाने के लिए कैथरिन और क्रिस्टोफर ने उनके लिए जुला बना दिया रात में कोरिन सबसे मिलने के लिए आए ट्वियन्स उसे कहते हैं हमें यहाँ पर नहीं रहना और बहुत ही बोर हो रहे थे उन्हें घर पर जाना था कोरिन उन्हें समझा दिया है कि तुम्हें कैथरिन और क्रिस्टोफर का सब को चीज़े सुननी चाहिए ट्वियन्स मानते नहीं और हल्ला करने लग गए तब ही ओलिवया आ गए उसने जोर से एक ट्वियन को मारा कहा कि इस घर में इस तरीके से चीज़े नहीं चलेगी कोरिन इस पर गुसा हो जाती है कहती है तुम मेरे बच्चों को हाथ नहीं लगा सकते वरना मैं यहां से चली जाओंगी ओलिवया ने कहा कि तुम्हें जो अच्छा लगे तुम कर सकती हो यह मेरा घर है और मेरी सब चीज़ी हाँ पर चलेगी उसने कोरिन को अपना शर्ट निकालने के लिए कहा इतने सालों बात कोरिन वापस आये तो इस वज़े से ओलिवया ने कोरिन को बहुत मारा था बच्चे भी यह देखकर डर जाते हैं ओलिवया ने कहा कि तुम सब बच्चे एक डेविल की संतान हो यह बात बहुत ही अजीब थी यही चीज़ कैथरीन वंडर गर दिया किसका क्या मतलब हुआ कोरिन ने उसे समझाया कि जब मैं छोटी थी तो मेरी मदर मुझे बहुत मारा करती थी तो इससे वज़े से अपने फादर के बहुत ही क्लोस थी हमेशा मेरी मदर मेरे फादर को मेरे खिलाब बहुत ही अलग-अलग चीज़े पताय करती थी स्लोली स्लोली मेरे फादर भी काम में बीजी हो गए थे तो इस वज़े से मैं घर में अकिली पड़ गए तब ही मेरे फादर का हाफ ब्रेदर हमारे पास रहने के लिए आया तुकि उसकी मदर की डेथ हो गई थी यानि कि वो कोरिन का इंडारेक्टली अंकल था वो बहुत हैंडसम और काइन हांटेड था कोरिन और उसमें प्यार हो गया इन दोनोंने भाग कर शादी कर ली और इसे वज़े से इनकी फैमिली इन पर बहुत ज़्यादा कुछ साह हो गई थी फादर ने भी कोरिन को उनकी विल से निकाल लिया था अलिविया ने कोरिन को कहा था कि अगर तुमारे बच्चे हुए तो अबनॉर्मल होंगे पर इसा कुछ भी नहीं हुआ इसके बाद नेक से नम देखते हैं ट्विन से के लिए क्रिस्टोफर गार्डन पेंट कर रहा था ऑलिविया ने कैथरिन से पुछा कि उपर चल कह रहा है कैथरिन कहती है कि क्रिस्टोफर पेंट कर रहा है वो एक बहुत यह अच्छा पेंटर है औलिवया पुछती है कि कभी उसने तुम्हारी पेंटिंग में आई है क्या तुम्हें कपड़े निकालने के लिए उसने कहा कैथरीन को यह बात बहुत ही कनफ्यूजिंग लगी और यूए समझती थी जिस तरीके से कोरिन का अपने अंकल के साथ अफेर हुआ उसी तरीके से इन ब्रदर सिस्टर में भी कोई रिलेशन्शिप हो सकती है अब इसके बाद थोड़े दिन बीट गए थे और कोरिन बच्चों को देखने के लिए आई ही नहीं वो आने के बाद कहती है कि मुझे पूरा डाइम मेरे फादर के साथ ही बिताना पड़ा वो सेलिंग गई थी उनके साथ पिकनिक पर गई थी ये बात कैथरिन को अच्छी नहीं लगती है उसने कहा एक मंद हो गया तुम हमें देखने के लिए आई ही नहीं तुम्हें जल्दी अपने फादर को मनाना चाहिए हमें भी बाहर जाना है हम इतने भी बुरे नहीं कि वो आपने खुद के ग्रैंट चिल्डरन को एकसेप्ट ना करे कोरीन अब उन्हें सच बताती है कहती कि मेरे फादर ने मुझे माफ किया पर एकी कंडिशन पर कि मुझे कोई भी बच्चे नहीं अब वो उन्हें बच्चों के बारे में नहीं बता सकती फादर बुड़े है तो उनके मरने का इंतजार इन्हें करना पड़ेगा कैतरीन अफसेट थी पर क्रिस्टोफर से समझाता है कि जल से ये टाइम भी गुजर जाएगा उनकी ट्विन सेस्टर उनके पास आई और कहा कि कोरी मिल नहीं रहा वो हार डैंसी खेलते हुए एक बॉक्स में बन हो गया था इसे जल्दी से जाकर एक खोलते तो अनकॉंशेस हो चुका है कैतरीन ने उसे होट वाटर में बहुत हीट किया उसके बहुत अच्छे से खैल रखती है इन्हें हेल्प करने के लिए कोई आया भी नहीं था इसके बाद और भी टाइम गुजर जाता है अब डारेक्टली क्रिस्मस आ चुका था कैतरीन ज़रा पॉजिटिवली कहती है कि हमें ऑलिविया के लिए गिफ्ट बनाना चाहिए ये गिफ्ट बनाने के बाद ऑलिविया सिर्व इसे देख लेती है और वेसे ही फेक कर चली गई कोरिंच जब इन्हें मिलने के लिए तब बहुत सारे गिफ्ट लेकर आए बच्चे बाहर की दुनिया मिस करते थे तो उनके लेक टिवी भी लेकर आती है उसने कैथरीन के लेक बहुत ही ब्यूटिफुल सा ड्रेस लाया हुआ था कैथरीन ने कहा कि ड्रेस पहन कर हम जाएंगे कहा हमेशा ऐसे हाइड होकर नहीं रह सकते है आज घर में क्रिसमस की पार्टी थी तो कैथरीन और किस्टोफर दोनों आने की जित करते है कोरिन भी इसके लिए मान गई उन्हें पार्टी में लेकर गए पर उपर के लिकर कैबिनेट में उन्हें बन करकर रखती है जहां से उस सिर्फ पार्टी देख सके एक बॉटल लेने के लिए ओलिवया उपर आई थी पर वो निकालती नहीं वो बच्चों को पकड़ी लेती है पार्टी में फर्स टाइम हम कोरिन के फादर को देखते है वो बहुत ही बुड़े थे कोरिन के फिर से फैमिली में आने से उन्हें बहुत अच्छा लगा था उसे एक बहुत एकस्पेरिंस उने एक लिए जिफ करते है पार्टी के बाद जब बच्चे हाँ से जा रहे थे तो कोरिन को एक आदमी के साथ हो देखते है उसे कह रहा था कि हमारी लाइफ एक साथ स्टार्ट करने के लिए में रूक नहीं सकता उसे कही दूर लेकर जाना चाहता था कैथरिन को एबाद अजीब लगी पर क्रिस्टोफर कहता है मदर अब अमीर होने वाली है उसके पीछे तो बहुत लोग होंगे कैथरिन अब रूम में चली गई पर क्रिस्टोफर आसपास घुमता रहता है जब कोरिन को एबाद पता चली तो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है क्रिस्टोफर के आने के बाद उसने उसे जोर से स्लैप किया अगली सुबा उन्हें सौरी बोलने के लिए आई केश्टोफर ने पूछा क्यो आदमी तुमारे साथ कौन था कोरिन कहती को मेरे फादर का लॉयर है हमें उसकी जरुरत है हमें मेरी मनजिल के बहुत करीब हूँ उसे बहुत बुरा लगा कि उसने कल ये सब किया था वो गहती कि हम इस तरीके से नहीं रह सकते अगर हमारे पास पैसे नहीं तो क्या हुआ हम कहीं भी एड़्जिस कर लेंगे बच्चे सुनकर उसे कहने लग गए कि हम यहाँ पर रह सकते जादा वरी मत करो एक्चुल में कोरिन उन्हें मैनुपलेट करने लग गई थी वो खुद इतनी लाल जी है तो कभी भी इस सब छोड़ कर नहीं जा सकती एक दिन उपर क्रिस्टोफर लड़कियों की मैगजिन्स देख रहा था कैथरिन जब यह उसे पुछती है तो छुपा लेता है इसके बारे में कैथरिन ने कोरिन से पूछा कोरिन ने कहा कि अब तुम लोग बड़े हो रहे हो तो यह अलग-अलग चेंजेस तो आने ही वाले है वो कैथरिन के एक ड्रेस लेकर आती है जब यह ड्रेस कैथरिन पहन रही थी तो क्रिस्टोवर उसे देख लेता है यह ज़र आक्वर था तो भी ऑलिविया यहाँ पर आ गए उसे लगता है कि इन दोनों में कुछ चल रहा था ऑलिवया घुसा ओकर कोरिन को पनीश करना चाहती थी उसके हेल्स कट करकर पर क्रिस्टोवर उसे मना करता है रात में उलिवया ने कैथरिन के सर पर टार लगा दिया सुबा उने पर इसे निकालने के लिए वो बहुत ट्राय करते है पर निकाल नहीं पाते है कैथरिन क्रिस्टोवर से गयती है कि तुमारी कोई भी गलती नहीं थी तुम सिर्फ मुझे देख रहे थे क्रिस्टोवर ने कहा कि तुम मेरे बहुत पास हो मैं हमेशा लड़कियों के बारे में ही सोचता रहता हूँ वसे लगता है कि कैथरिन बहुत ही ब्यूटिफुल है पर वो इस तरीके से सोचना नहीं चाहता कैथरिन के हैर से टार निकालने का कोई भी वे नहीं था तो उसने उसके सारे हैर स्कट कर दिया एक दिन कैथरिन जब डान्स पैक्टिस कर रही थी तो क्रिस्टोवर और वो मस्ती करने लग गया ये गलत है ये रेलाइस करकर एक दूसरे से दूर हो जाते है आज कल ट्विन्स बाहर जाने का नाम भी नहीं लेते थे उन्होंने उन्हें खिलके में आकर बाहर जाने के लिए कहा पर फिर भी वो मानते नहीं एक दो साल ये सब यही पर रहे है कैथरिन और क्रिस्टोवर को भी बाहर जाना था तो रात में एक रसी की मदद से नीचे उतर जाते है एक ब्यूटिफुल से लेक के पास आए ये वंडर करते हैं क्या कोरिन उनके लिए कुछ करेगी वो उस पर अब ट्रस नहीं करते है कोरिन बच्चों से मिलने के लिए आई पर डारी लिए 4-5 मंद के बाद वो बच्चों से कहती है कि मेरी शादी हो गई है वो हनीमून पर थी इसी वज़े से उनसे मिलने के लिए नहीं आ पाई क्रिस्टोफर कहता है कि ऐसा अब नहीं चलेगा दो साल हो गए हम यही पर बड़े हो रहे हैं वो इस तरीके से अब यहाँ पर नहीं रह सकते हैं क्याथरिन ने कॉरिन से बूछा कि तुमारे हस्बंड को हमारे बारे में पता भी है क्याथरिन कुछ भी नहीं बोली और यहाँ से वो चली गई अलिविया के हाथो कोरिन उनके लिए स्वीट्स भेज देती है दोनर्स देखकर सब लोग बहुत खुश हो गए थे क्याथरिन ने क्रिस्टोफर से कहा अब हम यहाँ से निकल जाना चाहिए हमें बाद में कितने भी पैसे मिले पर हम इस तरीके से नहीं जी सकते है क्रिस्टोफर ने कहा कि हमें निकलने के लिए थोड़े पैसो की जरुवत पड़ेगी वो विंडो के पास खड़ा था तो आलिया उस पर बहुत चिलाती है वो उसे कभी भी उसके नाम से नहीं पुकारती तो क्रिस्टोफर कहता है मेरा मेरे फादर की तरह क्रिस्टोफर नाम है इस बात पर उलिविया और भी ज़्यादा गुस्सा होगी उसे कोड़े से बहुत मारती है कैथरियन ने क्रिस्टोफर की जखम देखी और यह दोनों किस कर लेते हैं अगले दीन ने दोनों करीब थे और उलिविया के तो कहती कि तुम दोनों कर क्या रहे हो क्रिस्टोफर रोते रोते उलिविया के पैर में गिर गया कहता है कि मुझसे बहुत बड़ी भूल हुई है प्लीज मुझे माफ कर दो उलिविया गौड पर बहुत बिलीव करती थी उसने कहा तुम्हें गौड ही माफ कर सकता है उलिविया के जाने के बाद कैथरिन बहुत ही कन्फियूस्ट होगे क्रिस्टोफर से बुछ थी कि तुम्हें ये सब कर क्या रहे थे क्रिस्टोफर हसने लग गया उसने ओलिविया की कीश की कॉपी बनाई थी अब वो जब चाहे यहाँ से निकल सकते हैं अब हर रोज राद में जाकर घर से थोड़े-थोड़े पैसे निकालने लग गे ऐसे थोड़े-थोड़े पैसे चुराते हुए इन्हें बहुत टाइम लग सकता था पर इनके बास कोई आप्शन नहीं था एक राद जब यह ऐसे ही निकले हुए थे तो कोरिन का हजबन ड्रंग होकर सोया हुआ था क्यातरिन उसके बास गए वो क्यूरेस थी तो उसे किस कर लेती है इसके बाद वो पैसे लेकर रूम में आगे बाहर क्रिस्टोवर फेंस को देख रहा था यह अभी-भी बनवाई कही थी और इस पर इलेक्ट्रिक का शौक पर लगवा रहे थे इस इलेक्ट्रिसिटी को बन करने का स्वीच उसने ढून लिया घर में आकर हो देखता है तो कोरिन और इसका हस्वन बात कर रहा था उसका हस्वन कहता है कि मुझे एक सपना आया जिसमें तुम जैसे एक छोटी से लड़की मुझे किस कह रही थी क्रिस्टोवर समझ गया कि कैथरिन थी तो उस पर बहुत जादा गुसा हो जाता है गुसे में एक दुसरे के साथ ही इंटिमेट हो गए क्रिस्टोवर से कहती है कि अगर तुम सहाओ तो हम ये सब चीज़े बन कर सकते है क्रिस्टोवर ने कहा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हू एक दिन इनका ट्विन ब्रदर बहुत ही जादा बिमार हो गया ये बात उन्होंने कोरिन से कही पर फिर भी उसे हस्पिटल ले जाने के लिए मना कर रही थी कैतरिन उसे बहुत भला बुरा गयती है तो इसके बाद उलिविया ट्विन को हस्पिटल में लेकर गई अगली दिन उलिविया इनके पास आई कहती कि तुमारा ट्विन ब्रदर बहुत ही जादा इल था हमने उसे बचाने की बहुत कोशिश की पर कुछ भी कर नहीं पाए उसकी डेथ हो गए इन सब को बहुत ही बुरा लगता है अब एक पल भी यह यहां रह नहीं सकते थे दोनों मिलकर डिसाइड करते हैं कि रात में घर में जो भी जोलेरी होगी जितने भी पैसे होंगे सब लेकर यहां से भाग जाएंगे यही चोरी करते हुए मेड की बात उन्होंने सुने यहां की मेड भी चोरी कर रहे थे वो गहते है कि कॉरिन के फादर के मर जाने के पाद अब वो स्लूली स्लूली सब मेड्स को निकाल रहे है हम खुद का जितना फाइदा कर सके हमें उतना कर लेना चाहिए क्रिस्टोफर को शौक लगता है कि एक्चुल में उसकी ग्रैंड फादर की हालत जरा खराब थी छोटी सिस्टर ने अपना डोनट एक माउस को खिलाय था और माउस की डेथ हो गए इसका मतलब है जो डोनट कोरिन ने उन्हें भेजे थे यह पॉईजनस थे शायद इसी वज़े से इनके छोटे ब्रदर की डेथ हो गए इन सब का आवाज सुनकर ओलिवया उपर आगे उन्हें मार रही थी पर क्रिस्टोफर ने उसकी छड़ी ले ली वो ओलिवया को पकड़ लेता है और सब लोगों को एटिक में जाने के लिए कहा उन्हें पता था कि औलिवया को एटिक में जाने से डर लगता है वो भी उसे घसिटते घसिटते वही पर ले कर गया वो डोर बन कर देता है और यह सब खिड़की से बाहर निकर गया औलिवया वहाँ से नहीं जा पाई उसके हालत बहुत ही जादा खराब होगी इन सब को भागता देग एक सरवन ने उन्हें देख लिया क्रिस्टोफर उसे कहता है कि प्लीज हमें जाने तो हम कोरिन के बेटे है सरवन को भी पता चल गया कि यहाँ पर चल क्या रहा था वो जाकर फेंस की इलिक्रिसिटी बन कर देता है और यह सब यहाँ से भाग गए कैथरीन हम से कहती है अब हम उस प्लेस पर कभी भी नहीं जाएंगे पर हमारी मुलाकात फिर से हमारी मदर से हो सकती है मुझ में और क्रिस्टोफर की बीच में जो भी है इस वज़े से कोरिन को हमेशा शेम में जीना पड़ेगा यही उसके लिए सज़ा होगी क्रिस्टोफर के साथ हो न यह कैथरीन का अपने मदर से लिया गया हुआ एक बदला था इसी के साथ यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज ऐसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मुवी जेकर आधा रहता हो तो प्लीज इस चैनलों का सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटोवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा फिर से मिलेंगे और एक निम्मुई के साथ तो तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया